पश्चिम बंगाल के राज्यपाल CV Anand Bose ने Mamata Banerjee को तगड़ा झटका दे दिया। राज्यपाल ने पीडीएस घोटाले में गिरफ्तार ममता के मंत्री Jyotipriya Mallick को वन मंत्री के पद से हटा दिया। गिरफ्तारी के बाद भी Mamata Banerjee Jyotipriya Mallick के पद से बर्खास्त नहीं कर रही थी। राजभवन के सूत्र बता रहे हैं कि राज्यपाल CV Anand Bose ने संविधान के अनुच्छेद एक सौ छियासठ तीन के तहत अपनी शक्तियों का प्रयोग किया और मलिक को तत्काल प्रभाव से मंत्री के पद से कर्तव्यों से मुक्त कर दिया। राज्यपाल की इस कार्रवाई के बाद TMC में खलबली मच गई और अपनी साख बचाए रखने के लिए राज्यपाल के फैसले को Mamata Banerjee का फैसला बताया जाने लगा। Jyotipriya Mallick का विभाग अब बिरबाहा हंसदा को आवंटित कर दिया गया है। हंसदा वन एवं स्वयं सहायता स्वरोजगार समूह स्वतंत्र प्रभार राज्य मंत्री हैं। एक अधिकारी ने बताया कि ये फैसला मुख्यमंत्री Mamata Banerjee की सलाह के मुताबिक लिया गया। पिछले साल अक्टूबर में प्रवर्तन निदेशालय ने राशन घोटाला के सिलसिले में मनी लॉन्ड्रिंग रोकथाम अधिनियम के तहत मलिक को गिरफ्तार किया था। 20 जनवरी को ईडी ने कोलकाता की एक अदालत को बताया कि यह घोटाला करीब बीस हजार करोड़ रुपए का है। इस घोटाले में पीडीएस प्रणाली के लिए सब्सिडी वाले खाद्यान्न को बिक्री के लिए खुले बाजार में भेज दिया गया था। जब 2011 में TMC पहली बार सत्ता में आई थी और मलिक मंत्री थे, तब यह घोटाला हुआ था। TMC नेताओं ने कहा कि सिंचाई और जलमार्ग मंत्री पार्थ भौमिक को औद्योगिक पुनर्निर्माण विभाग का अतिरिक्त प्रभार दिया गया है। वहीं उप वन मंत्री बीरबाहा हांसदा अब से कैबिनेट मंत्री के रूप में वन विभाग संभालेंगे। TMC के एक वरिष्ठ नेता ने कहा कि मुख्यमंत्री Mamata Banerjee ने फैसला किया और अब राज्यपाल CV Anand Bose के साथ इस मामले में फैसला लिया गया है। केंद्रीय एजेंसी की जांच के बाद सरकार से हटाए जाने वाले मलिक दूसरे वरिष्ठ कैबिनेट मंत्री हैं। ईडी ने नौकरी के बदले रिश्वत घोटाला मामले में जुलाई 2022 में पूर्व शिक्षा पार्थ चटर्जी, उनके करीबी सहयोगी अर्पिता मुखर्जी को गिरफ्तार किया था। सितंबर 2022 में दायर अपनी पहली चार्जशीट में ईडी ने कहा, उसने दोनों से जुड़ी करोड़ों की नकदी, आभूषण और अचल संपत्ति का पता लगाया। मुख्यमंत्री ने पार्थ चटर्जी को सरकार से हटा दिया और उनकी गिरफ्तारी के कुछ दिन बाद उन्हें TMC से भी निलंबित कर दिया। चटर्जी और मुखर्जी को जमानत नहीं मिली। पीडीएस घोटाले में ईडी ने पिछले साल 12 दिसंबर को पीएमएलए के तहत अपना पहला आरोप पत्र दाखिल किया था। मलिक चावल मिल मलिक और होटल व्यवसायी बाकीबुर रहमान और 10 शेल कंपनीज को इसमें आरोपी बनाया गया था। 17 जनवरी को कलकत्ता हाईकोर्ट ने सीबीआई और पश्चिम बंगाल पुलिस को उत्तरी 24 परगना जिले के संदेश खाली के TMC के दिग्गज नेता Shahjahan Sheikh का पता लगाने का आदेश दिया। उसने कथित तौर पर 5 जनवरी को ईडी अधिकारियों पर छापे के दौरान हमले की साजिश रची थी।
Bureau report, news of India.